नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो देखिए गाइस, आज जो SSC GD कांस्टेबल का 6 मार्च 2024 की 2nd shift का जो पेपर हुआ है उसके लगभग सभी क्वेश्चन मिल चुके हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन आपका है, गोगा नवमी कहाँ मनाया जाता है? तो देखिए, गोगा नवमी नवमी जो है वो मनाया जाता है राजस्थान में। कहाँ मनाया जाता है? राजस्थान। अगला U N I O S A sorry U N double O S A के निदेशक का नाम बताओ। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आरती। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? आरती होला मैनी, होला मैनी, ये हो जाएंगे U N double O S A के निदेशक। अगला शिव कुमार शर्मा कौन से वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा संतूर से संबंधित हैं। किससे? संतूर। अगला है, राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा टोटल बारह सदस्य मनोनीत किए जाते हैं। किसके द्वारा किए जाते हैं? राष्ट्रपति के द्वारा। अगला है, बौद्ध उपदेश कौन सी भाषा में दिए गए हैं? तो बौद्ध जो उपदेश हैं वो आपके दिए गए हैं पाली भाषा में दिए गए हैं। अगला है, लक्ष्य सेन का संबंध कौन से खेल से है? तो लक्ष्य सेन का संबंध है आपका बैडमिंटन से है, बैडमिंटन। अगला है, चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु का नाम बताओ। तो चंद्रगुप्त मौर्य के जो गुरु थे उनका नाम है चाणक्य। चाणक्य का नाम भी पूछा जाता है, दूसरा नाम क्या है? इनको कौटिल्य भी कहते हैं। और क्या कहते हैं कौटिल्य के अलावा और कहा जाता है विष्णुगुप्त, विष्णुगुप्त। ओके। अगला है, सरकार के कितने अंग होते हैं? देखिए, सरकार के होते हैं टोटल तीन अंग। तो क्या होते हैं? कार्यपालिका होती है, कार्यपालिका होती है, न्यायपालिका होती है, न्यायपालिका, और क्या होती है? विधायिका। तो बताया जा रहा है कि इनमें से एक क्वेश्चन बना था कि कार्यपालिका और न्यायपालिका ये किससे संबंधित है, ये आपका आया था क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान में अध्यक्ष का नाम बताओ। तो संयुक्त संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? Antonio Guterres. अगला है, कथक में खड़े होने की मुद्रा को क्या कहा जाता है? तो कथक में खड़े होने की मुद्रा को क्या कहते हैं? हस्त मुद्रा कहते हैं। क्या कहते हैं? हस्त मुद्रा। अगला है, राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? तो टोटल बारह सदस्यों को। और राज्यसभा में सदस्यों की संख्या कितनी होती है? ढाई सौ होती है।
एक चौथी पंचवर्षीय योजना से प्रश्न था। देखिए, चौथी पंचवर्षीय योजना के बारे में जान लेते हैं। चौथी पंचवर्षीय जो योजना है वो गाडगिल फार्मूला मॉडल पर आधारित थी और इसका उद्देश्य क्या था? मुख्य उद्देश्य शिक्षक शिक्षा देने के मानकों में सुधार लाना। और इस योजना का कार्यकाल था उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर तक। अगला है, मुंबई के कौन से रेलवे स्टेशन को कौन सा पुरस्कार मिला? देखिए, मुंबई का एक स्टेशन है भायखला रेलवे स्टेशन, इसको कौन सा पुरस्कार मिला? तो यूनेस्को द्वारा एशिया प्रशांत सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार मिला है। अगला है, फुटबॉल के खेल के मैदान की लंबाई कितनी होती है? तो ये होती है हंड्रेड से एक सौ दस मीटर। नेक्स्ट है, शॉर्ट पुट का वजन कितना होता है? शॉर्ट पुट का वजन होता है seven point two six kilogram. H by B, हरित क्रांति में एच बाई बी का विस्तारित रूप बताओ, तो हाई यील्डिंग वैरायटीज। अगला है, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? बंगाल का विभाजन हुआ था बीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को। भारत के जो तत्कालीन वायसराय थे कौन थे? लॉर्ड कर्जन, इनके द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है, कुमुदिन लखिया का संबंध कौन से नृत्य से है? कुमुदिन लखिया का संबंध है कथक नृत्य से। किससे है? कथक नृत्य से। एक क्वेश्चन था, राजकोषीय घाटे का मतलब क्या होता है? देखिए, राजकोषीय घाटे का मतलब सरकार के कुल राजस्व और कुल व्यय के बीच का अंतर क्या कहलाता है? राजकोषीय घाटा। देखिए, अब नृत्य से भी आपके क्वेश्चन आ रहे हैं, कुछ नृत्य पढ़ लेते हैं। जैसे कि आपका एक नृत्य है राउफ। राउफ जो नृत्य है वो कहाँ का है? जम्मू एंड कश्मीर का। एक आता है बिहू। बिहू कहाँ का लोक नृत्य है? असम का लोक नृत्य। एक आता है लावड़ी। लावड़ी जो है वो कहाँ का लोक नृत्य है? तो ये हो जाएगा महाराष्ट्र। एक आता है गिद्दा व भांगड़ा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? पंजाब का लोक नृत्य हो जाएंगे। एक आता है डांडिया व गरबा। डांडिया व गरबा कहाँ मनाया जाते हैं नृत्य हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा गुजरात। एक आता है कथकली। कथकली कहाँ का लोक नृत्य है? तो ये हो जाएगा केरल। और अगर पूछा जाता है कथक, कथक नृत्य कहाँ का है? तो ये हो जाएगा यूपी का। एक देखिएगा इस त्यौहार आता है बैसाखी त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि क्या हो सकता है। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद।